हेलो दोस्तों, आप लोगों का मेरे YouTube channel science academy hub पर स्वागत है। आशा है कि आप लोग स्वस्थ होंगे। जी दोस्तों, आप लोगों के जो बी फार्मेसी और डी फार्मेसी वाले हैं उनका अलॉटमेंट आने वाला है, आज उनका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, उनका allotment kab aayega, कितने बजे आएगा, और आप लोग यही, आप लोगों की यही परेशानी हो रही है कि सर अभी तक आया नहीं और कब आएगा, आएगा तो तो आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूं कि आपका allotment अब आने वाला है। थोड़ी देर में आपको allotment देखने को मिल जाएगा इस वेबसाइट पर। तो आप लोग ये वेबसाइट ओपन करते रहना है और देखते रहना है। तो आप लोगों को फिक्स डेट यानी फिक्स टाइम बताता हूं कि इस टाइम के बाद आपका जो allotment है वो allotment आ जाएगा आपका, यानी जो बी और डी फार्मेसी वाले हैं ना उनका allotment आ जाएगा इतना, इतने टाइम पर। तो आप वीडियो बीच में स्किप ना करें, वीडियो पूरा देखें तो आपको पता लग जाएगा। तो आप आगे वीडियो देखने से पहले है ना, आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे, क्योंकि आगे ऐसे ही अपडेट आपके पास सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर, प्रोवाइड कराता रहूँगा मैं। तो अब आपको लेके चलते हैं इस बी डी फार्मा वाली साइट पर, मेन साइट पर। तो ये यहाँ पर आपको क्लिक करना है आकर, ये आप देख रहे हो बी और डी फार्मा, इस पर क्लिक करने के बाद आप ये लेके जाएगी इसकी मेन वेबसाइट पर। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ देख सकते हो, B pharma and D pharma seat matrix लिखा हुआ है, B pharma and D pharma choice filling है, B pharma D pharma seat matrix आप देख सकते हो, और गाइडलाइन फार्मेसी चॉइस फिलिंग देख सकते हो। Allotment counselling शेड्यूल, आपका जो allotment counselling शेड्यूल है वो आपका दिखाता हूँ कि कितने यानी कितनी डेट का था, आज की डेट का था आपका जो allotment था वो 18 का, तो आप देख सकते हो अभी। तो आप ये देख सकते हो ये है आपका 8 तारीख को जो शेड्यूल आया था उसमें क्या क्या है आप देख सकते हो। इसमें allotment देख सकते हो, publishing of allotment information at the website 18/3/2023। तो printing of allotment letter and joining by candidate at the allotted college for disposition of registration application form along with all relevant documents and prescribed fees. तो ये आप देख सकते हो 18 से 22 यानी आपको 4 दिन का टाइम दिया है, आपका जो ज्वाइनिंग का समय है वो 4 दिन का दिया है। जहाँ पर आपको कॉलेज मिलेगी वहाँ पर आपको जाना है और ये ये करवाने हैं आपको, जो आपका एडमिशन करवाना 4 दिन का टाइम दिया है आपको लोगों को। अब आपका allotment आज आ जाएगा, आज नाइट तक आपका allotment देखने को मिल जाएगा। कितने, कितने टाइम बाद आएगा आपका allotment वो भी आपको भी बता देता हूँ। उससे पहले आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ मैं, तो आप आगे वीडियो देखने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। और जिन लोगों ने अभी तक अपना एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड किया है वो एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से।
ये देख सकते हो आप। और जिन लोगों का रिजल्ट है कि सर रिजल्ट, रिजल्ट की भी आपकी जो एक कॉपी लगती है वो यहाँ से आप provisional result for the exam held, यहाँ से अपने रिजल्ट के जो जहाँ पर आपका नंबर है यानी जहाँ पर आपका नाम आया है उस नाम का आप स्क्रीनशॉट ले लो और उसका कॉपी निकलवा लो उसकी, तो वो कॉपी आपकी लगेगी आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ में। और आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पर एडमिट कार्ड भी लगेगा आपका। ये पीस देख सकते हो आप लोग अपनी पीस की कितनी पीस रहेगी आपकी। Government department of pharmacy PHTI Jaipur, तो बी फार्मेसी की जो भी गवर्नमेंट कॉलेज है वो गवर्नमेंट कॉलेज बी फार्मेसी की नहीं है हमारे राजस्थान में। और डी फार्मेसी की जो गवर्नमेंट कॉलेज है उसकी जो पंद्रह हज़ार पर एनम यानी पंद्रह हज़ार साल की लगेगी और तीन हज़ार क्यूशन मनी जो रिफंडेबल आपको मिल जाएगी डी फार्म में दो साल बाद में। और जो प्राइवेट सेल्फ फाइनेंस्ड कॉलेज है, कॉलेज है उन जो बी फार्मेसी वाली कॉलेज है वो अट्ठानवे हज़ार पर पर एनम आपकी फीस लगेगी अट्ठानवे हज़ार और पिचहत्तर सौ क्वेश्चन मनी लगेगी जो रिफंडेबल है आपकी। और जो डी फार्मेसी वाले डी फार्मेसी जो प्राइवेट करना चाहते हैं उनकी फीस है तिरसठ हजार पर एनम की, और जो पिचहत्तर सौ है ना वो क्वेश्चन मनी जो आपकी रिफंडेबल है आपकी। तो आप ये अपनी फीस भी देख सकते हो, इतनी फीस लगेगी आपकी। और आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो डॉक्यूमेंट्स आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये डॉक्यूमेंट्स आपको अभी तैयार कर लेने हैं और आप अपने यानी कॉलेज में एडमिशन के समय आपको ये डॉक्यूमेंट्स चाहिए, जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है होने चाहिए यही है। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ क्या क्या है वो। Print copy of the application form, यानी आपके पास तीन सेट होने चाहिए, दो तो फोटो कॉपी के हो गए, एक ओरिजिनल हो गया प्लस में। तो ये देख सकते हो आपके क्या क्या चाहिए। Trans transaction documents payment proof, आपका जो पेमेंट है आपने काउंसलिंग फीस कटवाई थी उसका, टेंथ का जो मार्कशीट हो गया, ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, और कोई कॉपी ऑफ फोटो आईडी यानी आप आधार कार्ड की जो फोटो कॉपी लग जाएगी, चार passport size photo same age ये आप देख सकते हो, ये आपकी चार पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी जो मूल निवास आपका हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया आपका, और पीडब्ल्यूडी ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट हो गया, और माइग्रेशन सर्टिफिकेट और एनी अदर रिलेवेंट सर्टिफिकेट जो आपको बताने जा रहा हूँ, जिसके ट्वेल्थ के बाद गैप है वो अपना गैप सर्टिफिकेट बनवाएगा। एक पाँच सौ रुपये पर बॉन्ड बनता है तो आपका वो बॉन्ड सर्टिफिकेट होगा, और जो भी आपका गैप सर्टिफिकेट हो गया, बॉन्ड सर्टिफिकेट हो गया, ये आपके ये बनेंगे। और जो आपके एंटी रैगिंग के, एंटी रैगिंग और पेरेंट, जो आपके पेरेंट्स से संबंधित एक कुछ एक एफिडेविट लगता है, पेरेंट्स एफिडेविट और एंटी रैगिंग एफिडेविट आपका लगता है कॉलेज में, तो वो आपके बनेंगे। ये एंटी रैगिंग और पेरेंट्स जो आपका एफिडेविट है वो सौ रुपये के स्टाम्प पर बनेगा, और जो गैप सर्टिफिकेट है वो भी आपका सौ रुपये के स्टाम्प पर बनेगा, और जो बॉन्ड है आपका बॉन्ड बनेगा पाँच सौ रुपये के स्टाम्प पर है, जिसमें लिखा होगा कि आप कॉलेज, यानी बॉन्ड का मतलब क्या होता है कि जब आप कॉलेज छोड़ना चाहते हो अपना बीच में ही, तब आपके पास कुछ चार्ज लिए जाएगा, यानी कुछ पैसे लिए जाएंगे आपके पास, यानी कॉलेज से जब आप यानी बीच में कॉलेज छोड़ना चाहो चाहोगे ना तब उसके लिए आपको 500 पर आपका स्टाम्प पर आपको वो देना पड़ेगा आपको लिखकर। तो आप ये देख सकते हो, ये ये आपके डॉक्यूमेंट्स है जो आप तैयार कर लो और अपने पास रख लो। तो आप अब आपका कल से आपका जो भी है स्टार्ट हो जाएगा आपका एडमिशन प्रोसेस। तो आप सभी को पता लग गया होगा कि आपके डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपने पास रख सकते हो। आपका जो भी है, जो आपका अलॉटमेंट आएगा वो अलॉटमेंट कहाँ पर आएगा वो आपको मैं बता देता हूँ। आपको जाना है बी और डी फार्मा चॉइस फिलिंग पर जाना है। चॉइस फिलिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको अलॉटमेंट देखने को मिल जाएगा, जो भी आपको नाइट आठ बजे पहले पहले आपका यानी सात बजे बाद या आठ बजे आठ बजे के आसपास आपको आपका अलॉटमेंट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आकर आप चेक कर सकते हो और अपना अलॉटमेंट चेक कर सकते हो। तो आप ऐसे ही अपडेट पाने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।